हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप सब आज मैं आपके लिए बहुत सुंदर बहुत प्यारे बिल्कुल न्यू से ट्रेंडिंग से डिजाइन की वीडियो लेके आई हो और यह डिजाइन देखिए कितना सुंदर कितना प्यारा आप इसे लेडिस की जाकिट में, कार्डिगन में, जैन्स के स्वेटर में जा बच्चों के किसी पर्जेक्ट में अपने लिए कूर्तीव गयरा बना रहे हैं इससे आप बोडर में नीचे थोड़ा थोड़ा चोड़ा चोड़ा बनाएए उपर कोई और डिजाइन डाल लीजे फिर भी यह बहुत सुंदर और बहुत प्यारा होंगे नो फंदों में ये वाला डिजाईन देखे ये वाला डिजाईन हमारा चार फंदों में और पांच फंदों में ये ये 9 फंदों में इतना डिजाइन डलता है इसी तरह से 9 फंदे 9 फंदे 9 फंदे करते हुए जाना है last में ये 4 फंदे हमने इस डिजाइन को set करने के लिए और 2 फंदे दोनों तरफ 1 एक एक फंदा stitch का तो total हमें 6 फंदे extra लेने होंगे last में तो ये हमारा डिजाइन अच्छे से set हो जाएगा बहुत सुंदर बहुत प्यारा डिजाइन बनता है तो जुरूर आप इसे बनाईएगा चलिए शुरू कर लेते हैं जल्दी से इसे बनाना slime में मैंने 24 फंदे डाले हैं अब इन 4 फंदों पर हमने design डालना है अब इस धागे को देखे जिससे हम knitting कर रहे हैं इसे ऐसे पकड़ेंगे डबल करकर आगे कर लेंगे अब ये जो धागा हमारा खिच रहा है इसे छोड़ेंगे जो धागा ये tight वाला है इसे ही आपने हाथ में पकड़ के रखना है ठीक है पुन्ने के लिए अब ये 2 फंदे हमने उल्टे बनाने है अब इस loose वाले धागे को ऐसे खिच कर पीछे कर लेंगे इस तरह से अब फिर से ऐसे ही धागे को डबल करेंगे और 2 फंदे उल्टे और जो हमारा ऐसे खिच रहा है धागा उसे ऐसे पीछे ले जाएंगे अब धागा अपनी तरफ ये 2 फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे इस एक फंदे के हमने 5 फंदे बनाने है देखिए इसे एक बार बनाया अब ऐसे sliper धागा खुमाया अब फिर से बना देंगे ये 3 होगे फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इसे फिर से बनाएंगे ये टोटल हमारे एक से देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे बन गे अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब ये देखिए नो फंदो का हमारा design डल गया है ये stitch को छोड़ देंगे दो, चार, छे, ये साथ, आठ, नो अब ये एक फंदे से हमने बनाए है ना पांच फंदे इनी फंदो को आपने पूरी slime में रपीट करते जाना है तो हमने क्या करना है दुबारा से ऐसे पीछे से धागा double करकर आगे ले आएंगे अब ये धागा देखिए ये ऐसे loose वाला है इसे नहीं जो ऐसे खीच गया है देखिए ये धागा हमारा खीच गया इस धागे से knitting करेंगे तो ये दो फंदे उल्टे बना लेंगे अब इसे पीछे से ऐसे खीच देंगे अब फिर से ऐसे ही डबल करेंगे धागे को आगे लेके आएंगे अब फिर से दो फंदे उल्टे ये खीच देंगे ये चार फंदों का design बन के अपना धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ इस एक फंदे से हमने पांच फंदे बनाए, इसे सीधा बना लिया, धागा अपनी तरफ इसे फिर से बना लिया, तीन हो गए, धागा अपनी तरफ इसे फिर से बनाएंगे, ये टोटल हमारे पांच फंदे हो अब धागा अपनी तरफ करते हुए 2 फंदे फिर से उल्टे, अब डबल करकर धागा फिर से हमने लाष्ट में अपनी तरफ कर लेना है और ये 2 फंदे उल्टे बनाने हैं, फिर पीछे से धागे को खिंच देंगे, अब फिर से धागे को ऐसे ही डबल करेंगे, जो धीला अपने first row अपनी सारी बनाकर complete कर लेनी है अब second row बनानी है हमने उल्टी तरफ से तो इस first फंदे को पहले उतार देंगे first फंदे को उतारने के बाद अब इन चार फंदों पर जो हमने design डाला है इन चारों फंदों को उल्टा बनाएंगे एक, दो, तेन, चार अब धागा दूसरी तरफ करेंगे ये दो फंदे हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं इन्हें सीधा बना देंगे अब धागा अपनी तरफ ये एक से हमने पांच फंदे बनाए थे इन पांचों फंदों को उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, अब इसी डिजाइन को हमने पूरी रो में रपीट करना है, फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे, अब ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक, और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, अब लास्ट में ये चार फंदे उल्टे और एक फंदा स्टिच का है उसे भी हम उल्टा ही बना देंगे तो ये टोटल हमारे पांच फंदे उल्टे हो गए इस तरह से आप फंदे को उतारेंगे धागा ऐसे डबल करकर अपनी तरफ कर लेंगे और फिर से उसी दिजाइन को ट्पीड करना है दो फंदे उल्टे बनाने हैं धागे को पीछे खीच देंगे ठीक है ये वाला डिजाइन हमारा पूरे कार्डिगन में सेम ऐसे ही चलता जाएगा फिर डबल करकर धागा आगे कर लेंगे लूज वाले धागे को नहीं टाइट वाले धागे को ऐसे पकड़ेंगे और उससे दो फंदे उल्टे बना देंगे फिर पीछे से खीच देंगे इस तरह से फिर धागा अपनी तरफ यह एक दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ यह पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब धागे को डबल करकर एसे आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बना लेंगे अब इस लूज दागे को पीछे से ऐसे खींच देंगे ठीक है? इसे बहुत जादा ऐसे नहीं खींच ना है, बस इसे नौरमल सा ऐसे रखना है फिर धागे को ऐसे करेंगे आगे फिर से दो फंदे उल्टे और इसे पीछे से ऐसे खीच देंगे अगर हम बहुत जादा खीच देंगे ना इसे तो फिर हमारा डिजैन खीचा खीचा बनेगा तो खिचा खिचा डिजाइन ना बने तो उसके लिए ऐसे ही थोड़ा सा ऐसे ही नोर्मल हमने पिछे से खिच रहे है इसे अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे बना लेने हैं धागा दूसरी तरफ ये पांच फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब धागे को डबल करेंगे डबल करते हुए फिर से हमने वो चार फंदो वाला डिजाइन डालना है इसे खिच देना है फिर से ऐसे ही धागे को डबल करेंगे ऐसे डालेंगे इसे पीचे से खिच देंगे और लास्ट का फंदा हम सीधा बना देंगे ये थर्ड रो हमने ऐसे बना कर कम्प्लीट कर ली है आप हम बनानी है हमने अपनी फोर्थ रो उल्टी तरफ से तो फोर्थ रो में पहले फर्स्ट फंदे को उतारिए फिर चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन और ये चार फिर दो फंदे सीधे फिर पांच फंदे उल्टे उल्टी तरफ से जो फंदे हमें हर सलाई में आपनी ये दियान रखना है जैसे दिखाई दे रहेना सेम वैसे ही उन्हें बनाते जाना है ऐसे पांच फंदे उल्टे फिर धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ यह चार फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ 2 फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ एक दो तीन चैना पांच फंदे उलटे दो फंदे सीधे और ये चार फंदे उलटे एक दो तीन चार और ये स्टिच का फंदा भी उलटा ऐसे करते हुए हमने अपनी फॉर्थ रो बना ली है अब ये फिफ्थ रो हमारी सीधी तरफ से तो देख लीजे फिफ्थ रो कैसे चलेगी इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे धागा डबल करते हुए अपनी तरफ कर लेंगे अब ये दो फंदे उल्टे और इस धागे को पी अगर हम ये लूज वाले धागे से उल्टा बना देंगे तो पिछे से खिचेगा नहीं हमारा धागा ठीक है फिर आपको उधेर कर दुबारा से सेट करना पड़ेगा अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ अब ये एक ये दो दो फंदो को स्लाइड डालेंगे एक तो इन दो फंदो में आगे से स्लाइड डालते हुए दो का एक इस तरह से अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब इसी डिजाइन को पूरी स्लाइड में रिपीट करेंगे धागे को डबल करते हुए आगे करेंगे इस धागे को दो ऐसे लेंगे यह उल्टे बनाए और इसे खींच दिया धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे फिर धागा दूसरी तरफ अब यह अंबी बन रहे हैं जो एक से पांच फंदे बनाए थे पत्ती अब इन में से दो फंदे ऐसे उतारे वापस लिया ऐसे लेफ्ट निटल में प दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ ऐसे डबल करते हुए आगे कर लेंगे और यह दो फंदे उल्टे ऐसे पिछे से खींच देंगे फिर से दो फंदे उल्टे इसे पिछे से ऐसे खींच देंगे लास्ट का फंदा सीधा बना देंगे ऐसे करते हुए आपने तरो उल्टी तरफ से देख लीजे, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, ये चार फंदे उल्टे हैं, ये उल्टे ही बनेंगे, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ ये दो सीधे हमारे सीधे बनेंगे, अब यहां पर ये तीन फंदे हमारे पास उल्टे रहेंगे, इन्ह तरफ चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा भी उल्टा ऐसे करती हुए ये 6 रो हमने बना कर कम्प्लीट कर ली अब रो 7 हमारी सीधी तरफ से देख लीजे कैसे बनेगे इस 1st फंदे को आप उतार दीजे 1st फंदे को उतारने के बार धागा आपनी तरफ कर लेंगे ऐसे डबल करकर और जो धागा नहीं खीच रहा है उससे 2 फंदे उल्टे बनाएंगे और खीचने वाले धागे को पीछे से खीच देंगे अब फिर से धागे को ऐसे डबल करेंगे 2 फंदे उल्टे बना लेंगे और इसी खिंचने वाले धागे को पीछे से ऐसे खिंच देंगे अब धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब यह इन तीन फंदों का हमने एक करना है तो एक दो इन दोनों फंदों को आगे से स्लाई डालते हुए ऐसे उतार कर सीधा करते हुए ऐसे डालेंगे इस स्लाई में और ये तीनों फंदों को पीछे से स्लाई डालते हुए तीन फंदों का एक बना देंगे इस तरह से फिर धागा अपनी तरफ ये दो फंदे उल्टे अब डबल और उल्टे बना लेंगे, इसे पिछे से खेंच देंगे, अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन दो फंदों को आगे से ऐसे स्लाइड डालते हुए उतारेंगे, सीधा कर लेंगे, ऐसे लेंगे स्लाइड में, दो और ये एक तीन, इन तीनों फंदों में पीछे से स्लाइड डालते हुए, तीन का एक कर देंगे, ठीक है, यह सेंटर वाला फंदा हमारे ऐसे सेंटर में आना चाहिए, फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, फिर यही चार फंदों का डिजाइन धागे को ऐसे आगे कर लेंगे, दो फ फंदा सीधा, ऐसे करते हुए हमने अपनी सेवंथ रो बनाकर कंप्लीट कर ली है, रो एट, एट रो को देखे कैसे बनाएंगे, फिर फंदे को उतारेंगे, उतारने के बाद यह चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, फ धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ यह एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ यह एक, दो फंदे सीधे, धागा अपनी एक दो तीन चार फंदे उल्टे और ये लास्ट का फंदा उल्टा ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कम्प्लीट कर लिए और ये एट्थ रो का ही हमारा डिजाइन है यहीं पर हमारा डिजाइन बनकर कम्प्लीट हो गया है अब इसे हमने क्या करना है यहां से फर्स् अब इस एक फंदे के हमने पांच फंदे बना देने हैं फिर से दो फंदे उल्टे चार फंदो वाला डिजाइन सेम ऐसे ही दो फंदे उल्टे इस एक फंदे के फिर से हमने यहां पांच फंदे बनाने हैं आपको नहीं पता लगेगा तो आप दूबारा से वीडियो चला कर देखेंगे तो और डिजाइन को रिपीट कर लीजीगा तभी आपको यह लर्न हो जाएगा डिजाइन आगे- आगे आप बनाती जाओगे तो इस तरह से देखिए ब्यूटिफूल डिजाइन आपका रेडी हो जाएगा बहुत सुंदर बहुत प्यारा डिजाइन है प्लीज लाइक शेयर करना बिलकुल मत भूलना फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में बाबाई